नमस्कार, प्रणाम। मैं रजनीश कुमार पांडे आप सभी का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आप सभी लोग इस आशा के साथ कि आप सभी लोग पढ़ रहे होंगे, मैं स्वयं खुश हो लेता हूं और आप लोग भी खुशी खुशी पढ़ाई करेंगे और कर रहे होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। आज फिर मैं आप लोगों के लिए टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। सेशन को शुरू करने से पहले चंद लाइनें आप लोगों के लिए। प्यारे बच्चों, प्यारे दोस्तों, एकांत को पिघलाकर उसमें व्यस्त रहता हूं, एकांत को पिघलाकर उसमें व्यस्त रहता हूं, इंसान हूं मुरझाकर भी मस्त रहता हूं, इंसान हूं मुरझाकर भी मस्त रहता हूं। प्यारे बच्चों, कभी समझौता किया तो कभी हंसकर ख्वाहिशों को मार गए, कभी समझौता किया तो कभी हंसकर ख्वाहिशों को मार गए, रिश्तों को बचाते बचाते हम खुद से हार गए, तानों को सहते सहते हम खुद से हार गए। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हारना नहीं है, यहाँ पर आपका मोटिवेशन, आपका परिवार ही आपकी जो है सबसे बड़ा मोटिवेशन है, सबसे बड़ा हथियार है, सबसे बड़ी हिम्मत है। तो स्वयं से हारना नहीं है, सारी चीज़ों को इग्नोर कर दीजिए सिवाय पढ़ाई के। पढ़ाई जरूर करना है, हंसते खेलते रोते गाते उठते बैठते जब भी मौका मिले पढ़ाई जरूर करना है, जब भी समय मिले पढ़ाई जरूर करना है। प्यारे दोस्तों, थोड़े समय की बात है, फिर जब आप सक्सेस हो जाएंगे तो कोई आपसे पढ़ने के लिए नहीं कहेगा। चलिए शुरू करते हैं टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग इस सीरीज में स्टैटिक वाले पोर्शन को भी कवर करते हैं और स्टैटिक के साथ साथ जो एक दो मतलब एक दो जो इम्पोर्टेंट होता है जो डेली सिनेरियो में चलता है वो भी मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूं। तो स्क्रीन पे आप लोग पहला क्वेश्चन देख रहे हैं, उस जीवन बीमा कंपनी की पहचान करें जिसने हाल ही में रक्षा सेवाओं के पूर्व सैनिकों के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए पुनर्वास महानिदेशालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। मतलब जो रक्षा सेवाएं के जो पूर्व सैनिक हैं उन्हें रोजगार मिले, ऐसा जो है किस कंपनी ने इस पहल को किया है। ठीक है, Identify the life insurance company that has recently signed a memorandum of understanding with the Directorate General Resettlement DGR to generate employment opportunity for ex-servicemen of the defense services. तो वो है कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस। ठीक है, कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस ने इस पहल को जो है शुरू की है और कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छी पहल है, ठीक है। नेक्स्ट है, in June twenty third which one of the following lenders has launched my account my name for saving banks account customer? और ये मैं आप लोगों को करा चुका हूं पहले भी, my account my name, ठीक है, इंडियन ओवरसीज बैंक ने इसको चलाया है, मेरा खाता मेरे नाम, ठीक है। तो इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई में है और एमडी या सीईओ इसके हैं अजय कुमार श्रीवास्तव, ठीक है। इसने जो है इसने इस पहल को शुरू किया है। Under this the account name can be a combination of seven letter only for seven numbers और सेवन अल्फा न्यूमेरिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, निम्न में से किस क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक द्वारा विकास आशादीप 400 दिन नामक एक नई जमा योजना शुरू की गई है? New deposit scheme named Vikas Ashadeep 400 days has been launched by which of the following regional rural bank? तो वो शुरू किया है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने। कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक का हेडक्वार्टर धारवाड़ कर्नाटक में है और चेयरमैन श्रीकांत एम बंडीवाड़ है, ठीक है। इन्होंने विकास आशादीप के नाम से चार सौ, विकास आशादीप 400 दिन के नाम से जो है इन्होंने, मतलब एक टेनोर है 400 डेज का, जो कि इंटरेस्ट रेट 7.50 मिलेगा सीनियर सिटीजन को, ठीक है, और 7 मिलेगा जनरल पब्लिक को, ठीक है, जिसमें इस स्कीम के तहत दस हजार रुपए कम से कम और मैक्सिमम 2 करोड़ तक आप जो है डिपॉजिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, तो यदि जो भी व्यूवर्स देख रहे हैं उनके पास 2 करोड़ रुपए के आसपास या ज्यादा है तो जाके इस बैंक में जमा कर दीजिए, 7% का जो है इंटरेस्ट रेट मिलेगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों, निम्न में से कौन इंटरैक्टिव वॉइस रेस्पॉन्स आधारित यूपीआई समाधान यूपीआई 123 पे लॉन्च करने वाला पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन गया है? Which of the following has become the first public sector bank to launch an interactive voice response based UPI solution UPI 123 पे? किसने जो है लॉन्च किया है? Punjab National Bank. Punjab National Bank ने जो है इसे शुरू किया। चलिए प्यारे दोस्तों, एक काम आज से करते हैं हम लोग, जो भी नए व्यूवर्स हैं वो प्लीज चैनल को शेयर कीजिएगा, लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी करिएगा। देखिए आज से हम एक नई शुरुआत करते हैं इसमें। आज से मैं आपको इस सीरीज में दो क्वेश्चन डेली पूछूंगा स्टैटिक के, ठीक है। स्टैटिक के दो क्वेश्चन मैं आप लोगों से डेली पूछूंगा और कहीं ना कहीं वो प्रीवियस ईयर में पूछे हुए क्वेश्चन होंगे और आगामी परीक्षा में जो आपके अपकमिंग एग्जाम है उसमें भी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो उसका जो है आप लोगों को मुझे डेली आंसर देना है। तो 10 क्वेश्चन ये प्लस 2-3 एडिशनल और स्टैटिक वाला, और दो तो मेरे को जो मैं पूछूंगा उसका आंसर आपको देना है। तो अगर इस दो के भी आंसर आप डेली देंगे तो 60 महीने में 30 दिन, तीसों दिन क्लास होती है, संडे को भी क्लास होती है, 30 दूनी 60, 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो है सीरीज आप लोगों के पास हो जाएगी, ठीक है। तो ये डेली करना है। शुरुआत कर देता हूं मैं यहां से। सबसे पहले आपको ये बताना है कि रुपया ठीक है, सबसे पहले रुपए की जो है शुरुआत वो हिस्ट्री में किसने की थी? सबसे पहले हिस्ट्री में रुपए की शुरुआत किसने की थी? मतलब सबसे पहला रुपया जो शब्द है वो किसने जो है चलाया था? सबसे पहले जो है जो रुपया है वो किसने चलाया था? दूसरा क्वेश्चन है मेरा कि हमारा जो नेशनल कैलेंडर है, जो हमारा राष्ट्रीय पंचांग है, उसका नाम क्या है? ठीक है, ये दो प्रश्न है और दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट है। मैं फिर रिवाइज कर रहा हूं, आपको ये बताना है कि रुपया जो शब्द है या रुपए की शुरुआत सबसे पहले किसने की थी, और दूसरा है कि हमारा जो नेशनल कैलेंडर है, हमारा जो राष्ट्रीय पंचांग है, उसका क्या नाम है। ये दोनों क्वेश्चन के आंसर एक एक बच्चे को जो है कमेंट में देना है, ठीक है। कैसे भी करें मुझे उत्तर चाहिए आप लोगों से, ठीक है, और सभी बच्चों को उत्तर इसका जो है देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ठीक है, इसमें देखें पंजाब नेशनल बैंक का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और अतुल कुमार गोयल जो है इसके चेयरमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हाल ही में एम्प एनर्जी इंडिया ने एसएमबीसी बैंक ऑफ, ये एसएमबीसी बैंक कहाँ का है वो बताना, आईसीजी और एआईआईबी से 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर का जो है करार किया है, ठीक है। मतलब AMP Energy India has secured up to USD 250 million from SMBC Bank of Japan, ठीक है, बैंक ऑफ जापान, ठीक है, इसका आंसर ये है। थोड़ा सा आप लोग देखेंगे, एम्प एनर्जी इंडिया इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है और एमडी सीईओ इसके पिनाकी भट्टाचार्य हैं, ठीक है। जापान की कंपनी है जिसने 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ जो है करार किया है। Next question, which lender has been recognized with the outstanding digital CX award at the sixth digital CX award 2023 under the SME loans category? मतलब एसएमई ऋण श्रेणी के तहत छठे डिजिटल सीएक्स पुरस्कार 2023 में किस ऋणदाता को उत्कृष्ट डिजिटल सीएक्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये इसका आंसर है South Indian Bank, C South Indian Bank को जो है इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। देखें जो इकोनॉमी के बैंकिंग से रिलेटेड जब आते हैं ना, जैसे मान लीजिए अगर मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, मुख्यमंत्री अर्न एंड लर्न स्कीम किसने चलाई, एमपी ने चलाई, ये आप सुन के भी जो है याद रख सकते हैं, ठीक है। ये रफली मैंने बोल दिया, लेकिन इस क्वेश्चन को जो मैं रफली करा रहा हूं, यहाँ आपको आंसर बता रहा हूं और बोल दे रहा हूं कि ये जो डिटेल्स है वो आप लोग पढ़ें, एक बार में नहीं होगा, कम से कम दो से तीन बार इसे जरूर देखिएगा और इंपॉर्टेंट है तभी हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, ठीक है। तो ये ये क्वेश्चन देखें, जून 2023 में सेबी ने मतलब किसको ए ए और उससे ऊपर की रेटिंग वाली कॉर्पोरेट ऋण प्रतिभूतियों में रेपो लेन देन में निवेश करने की अनुमति दी है, ठीक है। मतलब in June 23 SEBI has allowed to invest in repo transaction only in AA And above rated corporate डेप्ट सिक्योरिटीज। तो म्यूचुअल फंड को जो है इसने अनुमति दी है, म्यूचुअल फंड्स को, ठीक है, ये स्क्रीन पे है, आप लोग देखेंगे। नेक्स्ट है प्यारे दोस्तों, निम्न में से किस भुगतान बैंक ने हाल ही में जून 2023 में भारत और दुनिया का पहला व्यय खाता शुरू करने के लिए हबल मनी के साथ समझौता किया? मतलब which among the following payments bank has recently tied up with Hubble Money to introduce India's and world first spending account? ठीक है, तो इसका है प्यारे दोस्तों Fino payments bank. Fino payments bank ने जो है ये recently Fino Payments Bank has tied up with Hubble Money to introduce India's and world first spending account recently. Fino payment bank का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है और ऋषि गुप्ता इसके एमडी या सीईओ है। नेक्स्ट है, as per the latest data released by micro finance institution network, the gross loan portfolio of the microfinance industries has increased by in financial year 23rd। ठीक है, तो मतलब कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में माइक्रो फाइनेंस उद्योग के सकल ऋण पोर्टफोलियो में मतलब कितने परसेंट को जो है वृद्धि हुई है, तो वो हुई है 22%। ठीक है, 22% की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस जीवन बीमा कंपनी ने smart wealth advantages growth per plan launch किया है? Means smart wealth advantages growth per plan जो है किसने लॉन्च किया है? और अगर आप इंश्योरेंस वगैरह में इंटरेस्ट रखते हो तो आपको पता होना चाहिए, एड में भी काफी आ रहा है। मैक्स लाइफ इंश्योरेंस ने जो है smart wealth advantage growth per plan को जो है लॉन्च किया है। तो ये आप लोग यहां से देखेंगे, Max life insurance headquarter Gurgaon Haryana में है और इसके एमडी सीईओ है प्रशांत त्रिपाठी। ठीक है, कुछ एडिशनल चीजों को भी देखेंगे। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के नाम से किसने जो है ये स्कीम चलाई है, मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, तो वो चलाई है प्यारे दोस्तों झारखंड ने। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची है या क्या है? झारखंड की कैपिटल रांची है या और कुछ है? दिमाग पे जोर डालिए और कमेंट करके बताइए अगर मैं गलत हूं या सही हूं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, हम्म इंपॉर्टेंट है, हाल ही में ऑपरेशन ध्वस्त, हाल ही में ऑपरेशन ध्वस्त जारी किया गया है और ये ऑपरेशन करा है एनआईए के द्वारा, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के द्वारा। और ये ऑपरेशन ध्वस्त मतलब ध्वस्त करना, किस चीज को ध्वस्त करना? गैंगस्टर को, आतंकवादियों को, ठीक है। इस मिशन के थ्रू इनके जो है मंशा को जो है बिल्कुल ध्वस्त कर देना, बिल्कुल समाप्त कर देना, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी, मैंने आप लोगों को बताया था। मैंने आज से क्या डेली में आप लोगों को दो क्वेश्चन पूछूंगा, उसके अगर आप जो है आंसर कमेंट में करेंगे तो डेली इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाऊंगा छाट के आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को याद रहे। और अगर आप कमेंट नहीं करेंगे, लाऊंगा, मैं तो टीचर हूं ना, मैं ट्यूटर हूं, मेरी एक जिम्मेदारी है, ठीक है। एक भी अगर कमेंट करता है या एक भी अगर पढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं फिर मैं अपनी इस जो है मुहिम को या इसको जो है सफल मानूंगा, ठीक है। तो फिर भी आशा करूंगा आप सभी लोग पढ़ेंगे खूब मन लगाकर और जो है एग्जाम को जल्दी जल्दी निकालेंगे, ठीक है। थोड़ा सा अगर चैनल पर नए हैं तो इसे शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कैसा लगा आपको सेशन, ठीक। कल पुनः मुलाकात होगी, खूब मन लगाकर पढ़ाई कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।